अस्सलाम वालेकुम बेटे, आज हम chapter number 18 second year biology के IMORTANT SHORT QUESTION डिस्कस करने जा रहे हैं, जो डिफरेंट बोर्ड के अंदर कई दफ़ा ये रिपीट हो चुके हैं और यही शॉर्ट क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहे हैं। तो इसमें हम सबसे पहले जो शॉर्ट क्वेश्चन डिस्कस करने जा रहे हैं, what is diplohaplontic life cycle, जो कि पेज टू पे है और ये नाइन्थ चैप्टर फर्स्ट ईयर में भी हमने पढ़ा हुआ है डिप्लोहैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल। तो प्लांट्स के अंदर हम देखते हैं दो डिफरेंट जनरेशन होती हैं, एक गैमीटोफाइट और एक स्पोरोफाइट। गैमीटोफाइट जो कि हैप्लॉइड जनरेशन है और स्पोरोफाइट जो कि डिप्लॉइड जनरेशन है। और ये दोनों जनरेशन जो है regularly alternate with each other होती हैं, दोनों एक दूसरे को रिप्रोड्यूस कर रही होती हैं, दोनों एक दूसरे को प्रोड्यूस करवा रही होती हैं। तो इसी को हम बोलते हैं डिप्लोहैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल, एक डिप्लॉयड जनरेशन और एक हैप्लॉइड जनरेशन। दूसरी तरफ अगर देखा जाए, अगर तो दोनों जनरेशन जो हैं वेजिटेटिवली सिमिलर हैं, एक जैसी हैं, गैमीटोफाइट भी और स्पोरोफाइट भी, तो उस जनरेशन को हम बोलते हैं आइसोमॉर्फिक अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन। अगर दोनों वेजिटेटिवली डिसिमिलर हैं, दोनों जनरेशन मुख्तलिफ हैं, तो उसको हम बोलते हैं heteromorphic alternation of generation. Next बेटे शॉर्ट क्वेश्चन है, why seed plants are predominant around us. मतलब क्या वजह है कि जो हमारे इर्द गिर्द जितने जितने भी सीड प्लांट हैं वो प्रीडोमिनेंट कैसे हुए हैं। उसमें सबसे पहले अगर देखा जाए तो उनमें बेटर सेक्सुअल मैकेनिज्म डेवलप हुआ था और उसकी भी मेन रीज़न क्या है, रिप्रोडक्शन हुई फ्लावर के थ्रू और इन्फ्लोरेसेंस के थ्रू फॉर पोलिनेशन के ज़रिए। इन्फ्लोरेसेंस कहते हैं ग्रुप ऑफ फ्लावर को। प्लांट्स के ऊपर फ्लावर लगे और फ्लावर के ज़रिए रिप्रोडक्शन हुई, पोलिनेशन हुई, gametes transfer by pollen tube, उसके बाद food storage for developing embryo, protection of seed by seed coat, dispersal with the help of fruit formation. ये सारे जितने भी स्टेप है, ये सीड प्लांट जो हमारे इर्द गिर्द प्रीडोमिनेंट हुए हैं, वो इनके लिए सारे के सारे जो है वो मेन यही रीज़न थी कि सीड प्लांट जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा प्रोड्यूस हो के वो हमारे इर्द गिर्द सराउंडिंग के अंदर प्रीडोमिनेंट हो गए। इसके अलावा सीड जो है वो हमारे सर्वाइव किए, इंडोरिंग मीन्स सर्वाइविंग करना ड्यूरिंग अनफेवरेबल कंडीशन। जब भी डारमेंसी आती है, डारमेंसी कहते हैं इनएक्टिवनेस को, सीड जो है वो इनएक्टिव हालत में चले जाते हैं बाद दफ़ा जब अनफेवरेबल कंडीशन होती है उनके लिए। नेक्स्ट शॉर्ट क्वेश्चन है पार्थिनोकार्पी। प्लांट्स के अंदर जो ओवरी होती है वो डेवलप करती है फ्रूट में आफ्टर फर्टिलाइजेशन, लेकिन सम टाइम क्या होता है ओवरी डेवलप कर जाती है फ्रूट में विदाउट फर्टिलाइजेशन, तो दिस इज कॉल्ड पार्थिनोकार्पी। और इसकी मेन रीज़न क्या होती है, imbalance of hormone such as auxin. Auxin जो है उसका एक्सेसिव मिकदार के अंदर पैदा हो जाना, उसकी वजह से ओवरी डेवलप कर जाती है फ्रूट में। और ये जो फ्रूट होते हैं बेटे ये सीडलेस होते हैं। सच फ्रूट को हम पार्थिनोकार्पिक फ्रूट कहते हैं। इनकी कुछ एग्जांपल्स हैं बनानाज, ऑरेंज, ग्रेप्स वगैरह। ये नेक्स्ट आता है short question, seed dormancy. Dormancy इनएक्टिवनेस को बोलते हैं। सीड सम टाइम जो होते हैं वो इनएक्टिव हालत में चले जाते हैं जब उनके लिए अनफेवरेबल कंडीशन होती है। खासकर सीड के अंदर जो एम्ब्रियो होता है वो सर्वाइव करता है, ठीक है, रेस्ट में चला जाता है for a long period of unfavourable condition such as water scarcity, जब पानी कम होता है या फिर लो टेम्परेचर होता है। तो जब भी सीड डॉर्मेंसी होती है प्लांट के अंदर जर्मिनेशन प्रिवेंटेड हो जाती है और सीड का मेटाबॉलिज्म लिमिटेड हो जाता है। Fruit set, fruit set and fruit ripening. Fruit set और राइपनिंग कहते हैं पक जाना फ्रूट का। Retention of ovary on shoot, मसलन ओवरी आपको पता है फ्रूट में डेवलप करती है, तो ओवरी रिटेन रहे शूट के ऊपर ही, ओवरी फॉल ना करे तो उसको हम क्या बोलते हैं, फ्रूट सेट। और वही ओवरी फर्टिलाइजेशन जब होती है तो डेवलप कर जाती है इनटू फ्रूट, उसको हम बोलते हैं फ्रूट सेट। फ्रूट राइपनिंग क्या होता है? ऐसा प्रोसेस जिसमें fruit make acceptable for consumption, मसलन फ्रूट खाने के काबिल हो जाए, उसको हम बोलते हैं फ्रूट राइपनिंग। जब भी फ्रूट राइपनिंग होती है फ्रूट का कलर चेंज हो जाता है, starch is converted into glucose, starch जो होती है वो कन्वर्ट हो जाती है ग्लूकोज के अंदर। क्लाइमेक्टेरिक क्या है? जब फ्रूट राइपनिंग हो रही होती है उस दौरान ब्रस्ट ऑफ रेस्पिरेटरी एक्टिविटी होती है, सीड के अंदर मेटाबॉलिज्म इंक्रीज कर जाता है, और जब मेटाबॉलिज्म इंक्रीज करता है उस प्रोसेस को हम बोलते हैं क्लाइमेक्टेरिक। और उसके साथ साथ एक एसोसिएटेड प्रोसेस चलता है जिसमें इथेन की प्रोडक्शन होती है, और इथेन जो होता है वो हेल्प करता है राइपनिंग ऑफ फ्रूट के अंदर। शॉर्ट डे प्लांट और लॉन्ग, लॉन्ग डे प्लांट का डिफरेंस जी शॉर्ट क्वेश्चन। ऐसे प्लांट जो कि प्रोड्यूस करते हैं फ्लावरिंग जब उनके पास शॉर्ट डे हों या जिनको रिक्वायर होते हैं शॉर्ट डे फॉर फ्लावरिंग, उनको शॉर्ट डे प्लांट कहते हैं। और ऐसे प्लांट जिनको रिक्वायर होते हैं लॉन्ग डे फॉर फ्लावरिंग, उनको लॉन्ग डे प्लांट कहते हैं। इनकी कुछ एग्जाम्पल भी हैं आपके सामने, टोबैको है, कैबेज है, स्प्रिंग व्हीट है। फाइटोक्रोम्स क्या होती हैं? ये पत्ते के अंदर blue sensitive pigment containing protein होती हैं जो कि अब्जॉर्ब करती हैं डिफरेंट वेवलेंथ ऑफ लाइट को, उनको बोलते हैं फाइटोक्रोम। और इनकी दो टाइप होती हैं, पी सेवन थर्टी और P six sixty. P seven thirty active form होती है और पी सिक्स सिक्सटी जो होती है वो इनएक्टिव फॉर्म होती है। वर्नलाइजेशन वेरी IMORTANT SHORT है ये। ये अगर देखा जाए तो प्लांट इसके अंदर फोटो पीरियोडिज्म के बाद शॉर्ट क्वेश्चन है। Low temperature treatment given to the plant, हम प्लांट को लो टेम्परेचर दें किस लिए? To induce flowering in them, उनमें फ्लावरिंग इंड्यूस करवाने के लिए उसको बोलते हैं वर्नलाइजेशन। ये ज़्यादातर बाइनियल और पेरिनियल प्लांट जो साल हर साल चलते हैं और जो साल में दो बार होते हैं उनके अंदर ये वर्नलाइजेशन का प्रोसेस इंड्यूस करवाया जाता है। जो ड्यूरेशन होता है वर्नलाइजेशन का फोर डेज से लेकर three month, four degree Celsius temperature is very effective for vernalization.
पार्थिनोजेनेसिस, एक प्रोसेस हमने पढ़ा है पार्थिनोकार्पी और दूसरा है पार्थिनोजेनेसिस। पार्थिनोकार्पी जो है वो प्लांट्स के अंदर होता है और पार-, पार्थिनोजेनेसिस जो है वो एनिमल में होता है। एनिमल में क्या होता है, एग डेवलप कर जाता है इनटू ऑफस्प्रिंग विदाउट फर्टिलाइजेशन। बगैर फर्टिलाइजेशन के एग का डेवलप करना ऑफस्प्रिंग में ये क्या कहलाता है, पार्थिनोजेनेसिस। और इसमें कुछ हमारे पास एंट्स वगैरह, बीस और वैस्प वगैरह कुछ आर्थ्रोपोड्स की एग्जांपल आ जाती हैं, जो कि without fusion of male gametes, sperm मिले बगैर एग डेवलप कर जाए तो वो पार्थिनोजेनेसिस कहलाता है। Haploid parthenogenesis and diploid parthenogenesis. अगर तो हैप्लॉइड एग डेवलप करता है हैप्लॉइड मेल ऑफस्प्रिंग में विदाउट फर्टिलाइजेशन, तो उसको हम बोल देते हैं हैप्लॉइड पार्थिनोजेनेसिस। इसकी एग्जांपल आ जाती है ड्रोन्स। डिप्लॉयड पार्थिनोजेनेसिस में डिप्लॉयड एग डेवलप करता है डिप्लॉयड फीमेल ऑफस्प्रिंग में, लेकिन इसकी वजह क्या होती है, due to chromosomal non disjunction. Sometime chromosome fail to segregate हो जाते हैं, ठीक है जी, इन मियोसिस के अंदर, तो उसको हम बोलते हैं डिप्लॉयड पार्थिनोजेनेसिस। इसकी एग्जांपल में हमारे पास एफर्ट आ जाता है। यहाँ पे हम देखते हैं जी, ये सामने कुछ एग्जांपल लिखी हुई है। मेल गैमीट्स जो होते हैं वो प्रोड्यूस होते हैं माइटोसिस के जरिए स्पर्म सेल, और क्वीन जो होती है वो प्रोड्यूस करवाती है मियोसिस के जरिए एग सेल। अगर तो उस एग सेल के साथ स्पर्म मिलता है, फर्टिलाइजेशन होती है, तो रिजल्टिंग इनटू हमारे पास वर्कर स्टीराइल फीमेल, और उसके अलावा फर्टिलाइजेशन के रिजल्ट्स में क्वीन पैदा होती है, ठीक है जी, जो कि फर्टाइल फीमेल होती है। लेकिन समटाइम मेल जो होते हैं वो कैसे डेवलप होते हैं, ये जो एग डेवलप होता है मियोसिस के रिजल्ट्स में, उसमें कोई फर्टिलाइजेशन हुई और वो डेवलप कर गया इनटू ड्रोन, तो इसी को हम बोलते हैं, अ, पार्थिनोजेनेसिस। और ये है हैप्लॉइड पार्थिनोजेनेसिस, चूँकि हैप्लॉइड एग डेवलप करता है हैप्लॉइड, अ, मेल ऑफस्प्रिंग में। Photoperiodism and photoperiod. Photoperiodism क्या है, प्लांट का रिस्पॉन्स करना to relative length of light and dark period. मसलन प्लांट के अंदर फ्लावरिंग होती है, लेकिन वो कुछ ऐसे प्लांट है जिनमें फ्लावरिंग जो है वो दिन छोटे हों तो, तो उनको बोलते हैं शॉर्ट डे प्लांट। कुछ, कुछ ऐसे प्लांट है जिनमें फ्लावरिंग तब होती है जब दिन जो है वो लंबे हों, तो उनको लॉन्ग डे प्लांट है। ये है प्लांट का रिस्पॉन्स, तो इसी को हम बोलते हैं फोटोपीरियडिज्म। उसके बाद फोटो पीरियड क्या है, duration of day time is called photo period. What is apomixis? Apomixis क्या है, ये स्पेशल टाइप ऑफ पार्थिनोजेनेसिस है फ्लावरिंग प्लांट के अंदर, उसको हम बोलते हैं एपोमिक्सिस। और ये पार्थिनोजेनेसिस जैसा ही प्रोसेस है जिसमें विदाउट फर्टिलाइजेशन, फर्टिलाइजेशन के बगैर megaspore develop into embryo, ovary develop into fruit और rest of the ovule develop कर जाता है into seed. Identical and fraternal twins.
ये आप लोगों के सामने एक डायग्राम बनी हुई है मोनोजाइगोटिक और डायजाइगोटिक की। ये हमारे पास जो है, ये डायग्राम जो है वो आइडेंटिकल ट्विंस की है और ये फ्रेटर्नल ट्विंस की है। यहाँ पे आप देखें एक स्पर्म जो है वो एग को फर्टिलाइज कर रहा है नॉर्मली, उसके बाद जाइगोट में ब्लास्टोमेर सेल प्रोड्यूस होते हैं, ठीक है, इसी से आगे ऑफ स्प्रिंग प्रोड्यूस होता है। लेकिन समटाइम इस जाइगोट को स्प्लिट कर जाती है, किया जाता है into two, uh, separate independently zygote के अंदर, और फिर इन इंडिपेंडेंटली जाइगोट से हम ऑफ स्प्रिंग आगे प्रोड्यूस करवाएं जो कि दोनों का जेनेटिकली सिमिलर हो, जेनेटिक मेकअप सेम हो। और ये जो हमने प्रोड्यूस करवाते हैं आगे यहाँ से लेके यहाँ तक, ये सारे का सारा प्रोसेस है जिसको हम बोलते हैं मेरा बेटे हम लोग माइटोटिकली प्रोड्यूस करवाते हैं या एसेक्सुअल मेथड होता है। अब ये हमारे पास फ्रेटर्नल ट्विंस क्या होते हैं, यहाँ पे एक एग के साथ स्पर्म मिल रहा है, यहाँ पे भी स्पर्म एग के साथ अलग से मिल रहा है, फिर उसके बाद यहाँ पे अलग से जाइगोट प्रोड्यूस हो रहे हैं, इन्हीं जाइगोट से आगे ऑफ स्प्रिंग प्रोड्यूस हो रहे हैं। ये दोनों ऑफ स्प्रिंग जो आगे प्रोड्यूस होंगे दोनों का जेनेटिक मेकअप डिफरेंट होगा, because यहाँ पे पीछे हमारे पास एग का जेनेटिक मेकअप डिफरेंट है, स्पर्म का भी डिफरेंट है। यहाँ पे भी एग का जेनेटिक मेकअप डिफरेंट, यहाँ पे भी स्पर्म का जेनेटिक मेकअप डिफरेंट। तो यहाँ पे जेनेटिकली सिमिलर क्यों है, पीछे स्पर्म भी एक है और एग भी एक है, और उन्हीं के अंदर डिवीजन हुई है, तो डिवीजन के रिजल्ट्स के अंदर हमारे पास जो है वो, अ, ब्लास्टोमेर सेल प्रोड्यूस हुए, उनका जेनेटिक मेकअप डिफरेंट हो गया, अ, जेनेटिक मेकअप सेम हो गया, सॉरी। आइडेंटिकल ट्विंस क्या होते हैं, in higher vertebrates including man, zygote after fertilization undergo the cleavage, cleavage cell division. Early zygote at two cell stage separated, उन दोनों जाइगोट को हम सेपरेट कर लेते हैं, और both the blastomere act as a independent zygote and produce into two offspring that are genetically identical. Both the offspring are genetically identical, they are produced by asexual reproduction. Fraternal twins या triplet, sometimes two or more egg are produced in the female ovary and all these egg are independently fertilized, forming the two or more zygote. These zygote develop into new offspring with different genetic combination. अब यहाँ पे different genetic combination इसलिए है कि दोनों जेनेटिक एग का भी, अ, जेनेटिक मेकअप डिफरेंट है, पीछे स्पर्म का भी जेनेटिक मेकअप डिफरेंट है, और they are produced by sexual reproduction. Oviparous, viviparous and ovoviviparous, very IMORTANT SHORT QUESTION है यहाँ पे, ये तीनों का डिफरेंस आ जाता है समटाइम। ओवीपेरस जो है ये एग लेइंग मैमल होते हैं, एग, एग लेइंग एनिमल्स हैं जिसमें रिप्टाइल और बर्ड्स एग्जांपल आ जाती है। विवीपेरस के अंदर मैमल्स आ जाते हैं, ह्यूमन बीइंग लाइव बर्थ देते हैं। ओवी वीवीपेरस जो होते हैं ऐसे एनिमल है जिसमें इंटरनल एग होता है, बट ये जो है वो बर्थ देते हैं यंग वन की, आ, जब एग जो है फर्टिलाइज, आ, हैच करता है।
इन तीनों के अंदर एक मेन डिफरेंस ये है कि ओवीपेरस जो होते हैं इनमें फर्टिलाइजेशन जो होती है अगर देखा जाए इंटरनल है, लेकिन development of offspring outside the female body जिसको हम बोलते हैं development is external. Viviparous में फर्टिलाइजेशन भी इंटरनल है, डेवलपमेंट भी इंटरनल है। तो यहाँ पे इनका दोनों का पहले एक डिफरेंस देख लें हम। Those animal in which fertilization जो है वो इंटरनल है, development is external. They lay shelled egg. अब ये हम बर्ड्स के केस में देखते हैं, हैन के केस में शेल्ड एग ले करते हैं और शेल्ड एग जो है वो प्रोटेक्ट करता है डेवलपिंग एम्ब्रियो को from the harsh external environmental condition in terrestrial environment. Such animal are called oviparous. Example में रिप्टाइल्स एंड बर्ड्स आ जाते हैं। विविपेरस में ऐसे एनिमल होते हैं जिनमें फर्टिलाइजेशन भी इंटरनल और डेवलपमेंट भी इंटरनल होती है, like human being. Development of embryo जो होती है वो अकम्पलिश्ड, वो कंप्लीट होती है इन द फीमेल बॉडी। फिर उसके बाद give birth to young one. Such animal are called viviparous, जिसमें ह्यूमन बीइंग मैमल्स आ जाते हैं। ओवी वीवीपेरस, जिसको ओवो वीवीपेरस भी कहते हैं, और ऐसे एनिमल जिनमें फर्टिलाइजेशन इंटरनल और पार्शियली इंटरनल डेवलपमेंट, डेवलपमेंट भी अंदर होती है लेकिन वो सारी की सारी डेवलपमेंट अंदर नहीं होती। जब ये development of the young one within the shelled egg और shelled egg within the mother body के अंदर होता है, and the when the development is completed shelled egg is laid, shelled egg laid करते हैं which hatch into offspring. Such animal are called ovoviviparous. इसमें हमारे पास डक बिल प्लेटिपस आ जाती है और स्पाइनी ऑन्टीटर आ जाती है। नेक्स्ट शॉर्ट क्वेश्चन है मेंस्ट्रुअल साइकिल और ओएस्ट्रस साइकिल में डिफरेंस। मेंस्ट्रुअल साइकिल है ह्यूमन बीइंग की फीमेल के अंदर और ओएस्ट्रस साइकिल जो होती है लाइक काउज वगैरह, बफेलोज वगैरह, इनके अंदर होता है। ह्यूमन फीमेल में पीरियोडिक रिप्रोडक्टिव साइकिल जो कंप्लीट होता है 28 डेज के अंदर, जिसमें बहुत सारी स्ट्रक्चरल और फंक्शनल चेंजेस होती हैं in whole reproductive system. This is called menstrual cycle. उसके बाद ओएस्ट्रस साइकिल जो है ये रिप्रोडक्टिव साइकिल होता है all female mammal except human being. इनमें एस्ट्रोजन जो होता है वो प्रोडक्शन, एस्ट्रोजन प्रिपेयर करता है किसकी, wall of the uterus for partially conception and also follicle develop into ova. Estrogen ही काम क्या करता है कि कंसेप्शन जो होती है फीमेल की, जो फर्टिलाइजेशन के बाद जो अर्ली जायगोट होता है जिसने इम्प्लांट करना होता है वही प्रिपेयर करता है वॉल ऑफ द यूट्रस को। इसके अलावा फीमेल जो होती है वो need physical stimulus for mating और for ovulation and desire for mating and she is said to be in heat. This is called oestrus cycle. Follicle atresia क्या है? सम फीमेल के अंदर बहुत सारे फॉलिकल सेल की डेवलपमेंट होती है और उनके अंदर एक मैच्योर फॉलिकल सेल जो होता है जिसके अंदर प्राइमरी ओसाइट होता है वो रिटेन रहता है, बाकी सारे के सारे फॉलिकल सेल जो है वो डीजनरेट कर जाते हैं and this process is called follicle atresia.
कॉर्पस ल्यूटियम, कॉर्पस ल्यूटियम एक स्ट्रक्चर है जो कि कब प्रोड्यूस होता है, जब फीमेल के अंदर जो हमारे पास फॉलिकल सेल्स होता है फीमेल की बॉडी में, उस फॉलिकल सेल में से जब एग रिलीज कर जाता है, वही एग सेल जो है वो मॉडिफाइड कर जाता है, वही फॉलिकल सेल मॉडिफाइड कर जाता है इनटू स्पेशलाइज्ड स्ट्रक्चर, जिसका नाम बनता है कॉर्पस, जिसको हम कॉर्पस ल्यूटियम कहते हैं। और यही corpus luteum yellowish glandular structure होता है जो सक्रीट करता है बाद में एक हार्मोन जिसको हम प्रोजेस्टेरोन कहते हैं। और यही प्रोजेस्टेरोन जो होता है वो क्या करता है, implantation of zygote. Next short question, menstruation और मेनोपॉज। मेंस्ट्रुएशन किसको बोलते हैं? Discharge of blood and cell debris is called menstruation. जब मेंस्ट्रुअल साइकिल का एंड होता है तो फीमेल की बॉडी से डिस्चार्ज ऑफ ब्लड और सेल डेब्रिज का निकलना, जिसको हम क्या बोलते हैं, मेंस्ट्रुएशन। और मेनोपॉज क्या होता है? Complete stop of menstrual cycle is called menopause after female female stop the egg production. Like female जब 45 या 50 ईयर की एज में पहुंचती हैं तो उनके अंदर कंप्लीट स्टॉप हो जाता है मेंस्ट्रुअल साइकिल का, उसको हम क्या बोल देते हैं, मेनोपॉज, उस कंडीशन को। आफ्टर बर्थ, बर्थ के बाद 10 टू 45 मिनट के बाद यूट्रस जो होती है वो कॉन्ट्रैक्ट करती है, सेपरेट हो जाता है placenta from the wall of the uterus, और वो प्लेसेंटा पास करता है किसके थ्रू, वजाइना के through. This is called after birth. Test tube baby, very IMORTANT SHORT QUESTION है ये भी। समटाइम पेरेंटल स्पर्म और ओवम जो होता है, एग जो होता है, उसको हम फर्टिलाइज करवाते हैं in vitro outside the female body. मतलब हम एक टेस्ट ट्यूब के अंदर पेरेंटल स्पर्म और एग को फर्टिलाइज करवा के जाइगोट प्रोड्यूस करवाते हैं, और वही जाइगोट फिर हम दोबारा इम्प्लांट कर देते हैं back to the mother uterus. वहाँ पे प्लेसेंटा एस्टेब्लिश होता है, रिमेनिंग सारी की सारी डेवलपमेंट जो होती है वो टेक्स प्लेस होती है within the mother body, leading to normal birth. Test tube babies का हरगिज़ मतलब ये नहीं कि टेस्ट ट्यूब बेबीज मतलब babies are produce within the test tube, no, here only fertilization is takes place outside the female body and then our zygote is implant back into the mother body, mother uterus. Placenta establish होता है, फिर रिमेनिंग सारी की सारी डेवलपमेंट फीमेल बॉडी के अंदर ही होती है, उसी को हम बोल, उनको बोलते हैं टेस्ट ट्यूब बेबीज। नेक्स्ट कुछ शॉर्ट क्वेश्चन है डिजीज जो है, और ये तीनों शॉर्ट क्वेश्चन जो है सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज इनको बोलते हैं, जो कि एसटीडी कहलाती है। और ये हमारे शॉर्ट क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट, और साथ साथ ये लॉन्ग क्वेश्चन भी कवर हो जाएगा। तो इन सब के हम सबसे पहले कॉज, इफेक्ट और ट्रांसमिशन जो है। कॉज अगर देखा जाए, हम जिसको गोनोरिया भी कहते हैं, इसका हम ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया होता है, कॉज करता है नसीरिया गोनोरियस को, जिसको हम बोलते हैं। ये ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया है और ये मेनली अफेक्ट करता है mucous membrane, urinogenital tract of the female.
और जो न्यू बॉर्न बेबी होता है प्रेग्नेंट फीमेल के अंदर, जो जो इन्फेक्टेड होती है, उनका यूरिनोजेनिटल ट्रैक पूरे का पूरा जो म्यूकस मेम्ब्रेन है, उसके अंदर बैक्टीरिया ने इन्फेक्शन किया होता है। जब वो न्यू बॉर्न बेबी पास करता है उस इन्फेक्टेड बर्थ कैनाल से तो उसको सीरियस आइज़ इन्फेक्शन का सामना करना पड़ता है। तो ये इसका इफ़ेक्ट है। ट्रांसमिशन क्या है? जितनी भी ये डिज़ीज़ है, ये ट्रांसमिटेड होती हैं by sexual contact S T D disease उसके बाद आता है सिफिलिस। इसको कॉज करता है एक स्पायरोकीट बैक्टीरिया जिसको हम बोलते हैं स्पायरोकीट्स बैक्टीरिया ट्रेपोनीमा पैलिडम और ये जो है न्यू बॉर्न बेबी जो होता है, उसको, उसके डैमेज कर देता है रिप्रोडक्टिव आर्गन को आइज़ को बोन्स को जॉइंट्स को सेंट्रल नर्वस सिस्टम को हार्ट को स्किन और ये भी ट्रांसमिटेड होती है बाय सेक्सुअल कॉन्टैक्ट उसके बाद जेनिटल हर्पिस जेनिटल हर्पिस जो डिज़ीज़ है, इसको कॉज करता है herpes simplex type two virus और इसका इफ़ेक्ट देखें, ये जो वायरस है, ये जेनिटल सोरनेस कर देता है, जो रिप्रोडक्टिव पार्ट्स है फीमेल का लाइक यूट्रस वगैरह वजाइना वगैरह सर्विक्स वगैरह, वहाँ पे जेनिटल सोरनेस और अल्सर कर देता है infected area of the pregnant women it cause the serious eyes infection in new born baby जो न्यू बॉर्न बेबी जो है, जब वो पास करते हैं वहाँ से इन्फेक्टेड बर्थ कैनाल से तो उनको सीरियस आइज़ इन्फेक्शन का सामना करना पड़ता है। इसकी ट्रांसमिशन देखा जाए, ये भी ट्रांसमिटेड बाय सेक्सुअल कॉन्टैक्ट ये थे बेटे।